नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, अगर आप Salman Khan के फ़ैन हैं तो आपके लिए ये खबर एक बहुत ही निराशाजनक होने वाली है, क्योंकि आप जानते हैं कि Salman Khan पर जो है काले हिरण का केस चल रहा था और अभी अभी जो खबर आई है उसके हिसाब से Salman Khan को पाँच साल की जो है सज़ा हो गई है। जी हाँ दोस्तों, Salman Khan को दोषी करार दे दिया गया है जोधपुर की अदालत में और Salman Khan को पाँच साल की कैद जो है वो सुनाई दी है, पाँच साल की सज़ा उनको दी गई है। दोस्तों, Salman Khan ने, आपको याद ही होगा, पिछले कुछ सालों की बात है ये, जब उन्होंने काले हिरण के शिकार के मामले में उनके खिलाफ केस दर्ज हुआ था तो उसी की सुनवाई चल रही थी, जिसमें आज फैसला आया है, जिसमें Salman Khan को पाँच साल की सज़ा दी गई है। दोस्तों, Salman Khan जज जज के सामने जब मौजूद थे तो उनके आंखों में से आंसू निकल गए सज़ा को सुनकर और वो काफ़ी निराश भी और होना भी चाहिए, क्योंकि पाँच साल बहुत ही ज़्यादा बड़ी एक टाइम होता है सज़ा के लिए। और Salman Khan ने हाल ही में काफ़ी सोशल काम भी किए हैं, काफ़ी गरीब लोगों की मदद भी करी है, लेकिन इसको दरकिनार करते हुए जो कोर्ट ने उनको पाँच साल की सज़ा सुना दी है और इंडस्ट्री की नज़र सब पे लगी हुई थी Salman Khan के ऊपर, क्योंकि लगभग 500-600 करोड़ का दाव जो है वो Salman Khan के ऊपर चला है। उनकी पिक्चरें आने वाली है, जैसे कि आपको पता ही है, बड़ी बड़ी पिक्चरें आती हैं उनकी, बड़े बड़े बजट की मूवीज़ हैं। तो Salman Khan अब पाँच साल तक उनको कैद हो चुकी है, मतलब सज़ा सुनाई दी है। अब उन्हें जमानत मिलती है या नहीं, इसके लिए वो आगे अब अप्लाई करेंगे, लेकिन फ़िलहाल उनको जो सज़ा दी गई है वो पाँच साल की उनको सज़ा दे दी गई है। और बाकी जो उनके साथ जो उनके साथ मुलजिम बनाए गए थे, जैसे कि सैफ अली खान, तब्बू वगैरह, इन्हें बाइज़्ज़त बली कर दिया गया है, लेकिन Salman Khan को पाँच साल की सज़ा दी है। तो दोस्तों, अगर आप Salman Khan के अगर फ़ैन हैं तो ये न्यूज़ आपको थोड़ा परेशान करेगी, क्योंकि Salman Khan ने काफ़ी लोगों के दिलों में जगह बनाई हुई है, एक Salman Khan की एक रेपुटेशन है। और दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं, Salman Khan जब कोर्ट में मौजूद थे तो सज़ा सुनकर उनकी आंखों से आंसू निकलने लगे और वो भावुक हो गए काफ़ी, और उन्होंने सज़ा कम करने की भी अपील करी। उनके वकीलों ने कहा कि उन्हें कम से कम सज़ा दी जाए, लेकिन जज ने इन सभी बातों को दरकिनार करते हुए Salman Khan को दोषी करार देते हुए पाँच साल की सज़ा जो है उनको कर दी है। तो अब पाँच साल की सज़ा उनको दे दी गई है। अब देखते हैं आगे क्या होता है, क्या डिसीजन होता है, उन्हें बेल मिलती है या नहीं मिलती। तो दोस्तों, ये एक जानकारी थी जो अभी-अभी मीडिया में आपको दिखाई देगी और सुनाई भी देगी और इस बारे में चारों तरफ चर्चा भी है। तो ये इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए लेकर आए थे। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। नई-नई आपके लिए इन्फॉर्मेशन हम लगातार लाते रहते हैं। Subscribe करने के लिए हमारे स्क्रीन पर देखिए लाल निशान पर टच कीजिए और उसके बाद घंटे के निशान पर ज़रूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई-नई Video लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।